हाय, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ InKhabar और मैं SiyasiKisse में लेकर आया हूं Indira Gandhi का एक बड़ा दिलचस्प किस्सा। कैसे Indira Gandhi की करीबी रिश्तेदार उन्हें हमेशा से ही अगली और स्टूपिड बोला करती थी और जिसका असर उनकी पर्सनैलिटी पे पड़ा, इसको बाद में Indira Gandhi ने अपनी जो दोस्त थी पुपुल जयकर, जिन्होंने उनकी बायोग्राफी लिखी थी, उनको बताया। दरअसल ये पहला केस तब हुआ जब Indira Gandhi पीएम बनी और पीएम बनने के तीन हफ्तों के बाद ही, क्योंकि उस वक्त देश में राशन संकट चल रहा था, अनाज का संकट था, तो देश भर के फूड मिनिस्टर्स आए हुए थे जो अलग-अलग राज्यों से, उनके साथ मीटिंग थी Indira Gandhi की। और उस वक्त Indira Gandhi क्योंकि कुछ समय के लिए सूचना प्रसारण मंत्री शास्त्री जी की सरकार में रही थी और उसके बाद सीधे पीएम बन गई थी, तो फूड मिनिस्टर्स ने इतने तीखे सवाल दागे कि Indira Gandhi जो अपने नोट्स तैयार करके ले गई थी ढंग से जवाब नहीं दे पाई। तब कामराज ने दखल दिया, जो उस वक्त कांग्रेस के ताकतवर प्रेसिडेंट थे, और तब जाके बात संभली। तब गुस्से में जब Indira Gandhi थोड़ी सी हताश थी, शर्मिंदा थी कि वो ढंग से अपनी बात नहीं रख पाई, आई और अपनी जो दोस्त थी शाम को पुपुल जयकर, उनके साथ बैठी और तब ये बात उन्हें बताई कि अगर आज मेरा कॉन्फिडेंस इतना लूज़ है तो इसकी वजह है मेरी बुआ, उनकी बुआ यानी Vijaya Lakshmi Pandit. बोले कि वो हमेशा से मुझे डाउन करती रहती थी, वो हमेशा से मुझे अगली और स्टूपिड बोला करती थी और जिसकी वजह से मेरी पर्सनैलिटी पर असर पड़ा है। Indira Gandhi अपनी बुआ से कितनी नाराज़ रहती थी ये पुपुल जयकर की किताब में ही पता चलता है कि कैसे जब वो छोटी थी और उनकी माँ कमला नेहरू बीमार रहती थी और नेहरू जी अक्सर जेल में या कांग्रेस के काम से कहीं बाहर रहते थे, तब वो पत्र लिखा करती थी और बड़ी Indira Gandhi उस वक्त पढ़ा करती थी शांति निकेतन में, पहले पुणे में पढ़ी थी। जब आती थी माँ उनसे अपना दुख रोती थी, बीमार रहती थी, टीबी की बीमारी थी उन्हें, तब Indira Gandhi गुस्से में रहती थी कि क्यों उनकी माँ को उनकी बुआ या उनकी दादी उतनी तवज्जो नहीं देती हैं। ये बात उन्होंने कई लोगों को बोली। और ऐसे में एक और वाक़या था जब कमला नेहरू की मौत हो गई और Indira Gandhi बाहर पढ़ने चली गई, तब नेहरू जी ने Vijaya Lakshmi Pandit को, मोतीलाल नेहरू जी ख़त्म हो गए थे उस वक्त तक और उनकी वाइफ भी ख़त्म हो गई थी, तब Vijaya Lakshmi Pandit को, उनकी फैमिली को, रंजीत पंडित से उनकी शादी हो गई थी, उनको आनंद भवन दे दिया रहने के लिए कि आप यहाँ रहिए। ऐसे में जब Indira Gandhi पीएम बनी तब उन्होंने बदला लेने की एक तरह से सोची। जब नेहरू जी नहीं रहे तब उन्होंने बदला लेने की सोची। लेकिन उससे पहले एक और दिलचस्प बात बता दूं कि जब Indira Gandhi एक बार नेहरू जी के साथ अमेरिका गई, तब अमेरिका की राजदूत थी Vijaya Lakshmi Pandit, और Vijaya Lakshmi Pandit जब Indira Gandhi उनके साथ पहुंची तो राजदूत के नाते उनको हर जगह जाना था पीएम के साथ, नेहरू जी के साथ। तो Vijaya Lakshmi Pandit ने ऐसा किया कि जो प्रोग्राम बनाया उसमें Indira Gandhi का कहीं नाम नहीं था, यानी Indira Gandhi उन दो तीन दिन जो भी अमेरिका में रहे नेहरू जी, वो होटल में बैठी रहीं और पूरे टाइम Vijaya Lakshmi Pandit और नेहरू जी साथ घूमते रहे। इससे गुस्सा थी थोड़ी सी Indira Gandhi, और Indira Gandhi गुस्सा थी उस वक्त जो भाभा थे साइंटिस्ट, वो बाई चांस उस होटल में ठहरे हुए थे, दो तीन दिन वो उनको कंपनी देते रहे। इसके बाद जब उन्हें बदला लेने का मौका तब मिला जब नेहरू जी नहीं रहे और Indira Gandhi पीएम थी। उन्होंने जो आनंद भवन था आनंद भवन था उसको एक तरह से राष्ट्रीय धरोहर बना दिया और उस वक्त Vijaya Lakshmi Pandit भी वहाँ पहुँची उस फंक्शन में। Vijaya Lakshmi Pandit ने उनसे कहा कि एक दिन मुझे मेरे कमरे में एक रात गुजारने दो। Indira Gandhi ने उन्हें उसकी भी अनुमति नहीं दी। एक तरह से उनका अपना बदला था, उनकी अपनी टीस थी कि ये मुझे हमेशा अगली स्टूपिड कहती थी। वो एक टीस थी जिसकी वजह से उन्होंने ऐसा किया। ये बात उन्होंने अपनी दोस्त पुल जयकर को बताई थी। ये दिलचस्प कहानी बहुत कम लोगों को पता होगी। इस तरह के तमाम सियासी किस्से हम लेकर आते रहेंगे। आप देखते रहें इंडिया न्यूज़, सब्सक्राइब करें InKhabar. Thank you, नमस्कार।